कल रात अक्षिक कुमार और रजनी कांथ स्टार टू पॉइंटों की रिलीज डेट आनाउंस हो चुकी है फिल्म नो 29 नवंबर को रिलीज हो रही है इसी के साथ मुश्किल ये है कि फिल्म अभीशेक कपूर की केदारनाथ के साथ क्लैश करने वाली है केदारनाथ सैफली खान की अमरिता सिंग की बेटी सारारी खान की डेब्यो फिल्म है जिसमें उशुषान सिंग राजपूत के साथ दिखेने वाली है अब देखना ये है कि केदारनाथ रजनी कांथ की फिल्म के सामने टकर लेने करे लिए सफल होती है या पीछे हट जाती है वहीं अगर फिल्म देखा जाये तो 2018 के बॉक्स ओफिस पर नवंबर सबसे बड़ा महीना होने वाला है अक्षकुमार आमिर खान मिलकर इस महीने में 600 से 700 करोड की कमाई कर देंगे गौर्दलब है कि नवंबर दिवाली पर ही आमिर खान की टक्स ओफ इंदुस्तान भी रिलीज हो रही है अब केवल टक्स ओफ इंदुस्तान पर ही फिलाल 300 से 400 करोड का डाव है वहीं 300 से 400 करोड का सटा अक्षकुमार रजनी कांथ स्टार मूवी 2.2 पर भी खेला जा रहा है यानि कि किसी भी तरह से नवंबर इस साल सबसे बड़ा महीना कहलाएगा वहीं कि यदारनाथ, स्टूडेंट ओफ दायर 2 और टोटल दमाल जैसे फिल्में भी इस रेस के अंदर मुश्किलों से खड़ी है ये तीनों ही फिल्में नवंबर में रिलीज के लिए लगी हुई है लेकिन अब दो बड़ी फिल्मों के बीच इन्हा का बॉक्स ओफिस पर क्या असर पड़ेगा ये तो देखना दिल्चस्प रहने वाला है आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं कि महीना कौन लेकर जाएगा आमिर खान या अक्षर कुमार आपको बता दे कि आमिर खान की टक्स ओफ इंदुस्तान साथ नौंबर को और अक्षर कुमार की रोबोट 2.0 29 नौंबर को रिलीस हो रही है हलागि इन दोनों मुवीज के अंदर काफी गैप है लेकिन नौंबर महीने का काफी बड़ा ओपनिंग डे कलेक्शन का टक्कर तो इन दोनों में रहने ही वाला है दोस्तो अब तक की सबसे बड़ी ओपनर है रो रनवीर कपूर की मुवी संजू इस मुवी ने काफी अच्छी ओपनिंग देते वे 34 करोड की कमाई कर ली दी जो कि साल की सबसे बड़ी ओपनर मेरे से भी एक है क्या ये इसका रिकॉर्ड तोड़ पाएंगी ये हमें कमेंट करके जुरू बताया और सब्सक्राइब करें देखो देखो क्योंकि बॉलिवूड से जुड़ी आपको और कबर यही मिलेगी सबसे पहले